Hello my dear students, welcome to my channel. आज इस वीडियो में आपके साथ मैं डिस्कस कर रही हूँ vedicmath की इजी multiplication technique. तो इस टेक्निक को यूज़ करने में, ये जो पर्टिकुलर मेथड है उसको यूज़ करने में टू कंडीशंस है। फर्स्ट कंडीशन ये है कि वंस की प्लेस के जो डिजिट होते हैं उनका एडिशन टेन होना चाहिए। एग्जाम्पल 66 मल्टीप्लाई बाय 64, तो एक नंबर है 66, उसकी वंस के प्लेस में क्या है 6। दूसरा नंबर है 64, उसकी वंस की प्लेस में क्या है 4। तो इन दोनों का एडिशन जो है वो क्या होना चाहिए, 10 होना चाहिए। दूसरा, remaining digit in the tens और हंड्रेड प्लेस शुड बी सेम। तो टेंस और हंड्रेड प्लेस के डिजिट को सेम होना है। तो फर्स्ट नंबर का भी सिक्स है, सेकंड नंबर का भी सिक्स है। अगर ये दो कंडीशन फुलफिल होती है तभी हम इस टेक्निक को यूज़ करेंगे मल्टीप्लिकेशन करने में। तो चलिए वन बाय वन मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल से बताती हूँ कि ये इस मेथड को कैसे यूज़ करना है। तो ये नंबर है यहाँ पे sixty six and sixty four. We have to multiply this two numbers. तो सबसे पहला क्या चेक करना है, वंस की प्लेस के डिजिट का एडिशन टेन होना चाहिए। वंस की प्लेस में है सिक्स और फोर, उसका एडिशन होता है टेन। फर्स्ट कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। दूसरा, टेंस की प्लेस का नंबर जो है दोनों में सेम होना चाहिए, दोनों नंबर्स में। तो यहाँ पे वंस की प्लेस में भी सिक्स है, टेंस की प्लेस में भी सिक्स है। तो दूसरी कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। तो अब हम ये वाली मेथड से इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो कैसे करना है, आंसर कैसे निकालना है, ये मैंने कंडीशन चेक करी फर्स्ट सेकंड। अब टेंस की प्लेस, सॉरी वंस की प्लेस का फोर और दूसरे नंबर की वंस की प्लेस का सिक्स, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आंसर यहाँ पे लिखना है वंस और टेंस की प्लेस में। तो क्या आया, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। वंस की प्लेस में क्या नंबर है, सिक्स। सिक्स के बाद कौन सा नंबर आता है, सेवन। तो वंस की प्लेस का सिक्स और मल्टीप्लाई बाय उसका कंसेक्यूटिव नंबर सेवन, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू। तो आंसर क्या आया हमारा, six two sorry four two two four. ये हमारा आंसर आया four thousand two hundred twenty फोर। इस तरीके से हमारा ये आंसर आएगा। नेक्स्ट सम देखते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैं सॉल्व करूँगी तो आपको क्लियर होता रहेगा। Next one zero seven multiply by one zero three. First condition क्या है हमारी? वंस प्लेस का नंबर, वंस के प्लेस के नंबर कौन से हैं? सेवन और थ्री। सेवन और seven plus three makes ten, so this condition is fulfilled. ये कंडीशन फुलफिल हो गई हमारी फर्स्ट कंडीशन। सेकंड, टेंस और हंड्रेड का नंबर सेम होना चाहिए। यहाँ पे भी फर्स्ट नंबर में भी टेन है, सेकंड में भी टेन है, तो क्या हो गया? Both are same, so second condition is also fulfilled. तो अब हम ये वाली टेक्निक से मल्टीप्लाई करते हैं। तो कैसे करना है चलिए देखते हैं। One zero seven multiply by one zero three, seven first number का वंस की प्लेस, सेकंड नंबर की वंस की प्लेस का नंबर, उन दोनों का मल्टीप्लाई सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन आया। और नेक्स्ट वंस टेंस और हंड्रेड की प्लेस का नंबर क्या है? टेन, टेन, तो टेन के बाद कॉन्सिक्यूटिव नंबर कौन सा आता है? इलेवन, तो ten into eleven is hundred and ten. तो आंसर क्या आया हमारा? Eleven thousand twenty one, one one zero two one. This is our answer. Next देखते हैं ninety one multiply by ninety nine. Ones की प्लेस के डिजिट्स देखते हैं one and nine, nine plus one makes ten, तो फुलफिल हो गई हमारी फर्स्ट कंडीशन। टेंस की प्लेस में क्या है? फर्स्ट डिजिट में भी, फर्स्ट नंबर में भी नाइन है, सेकंड नंबर में भी नाइन है, टेंस की प्लेस में बहुत सेम है, तो हमारी सेकंड कंडीशन भी फुलफिल हो गई। अब इस मेथड से मल्टीप्लाई करते हैं। Ninety one multiply by ninety nine, ones की प्लेस का वन और दूसरे नंबर की वंस की प्लेस का नाइन, नाइन वन ज़ा नाइन। पर हम जब ये वाला मल्टीप्लाई करते हैं नाइन वंस की प्लेस के नंबर का, तो हमें हमेशा टू डिजिट नंबर चाहिए। अगर हमको टू डिजिट नंबर नहीं मिलता है तो ये सिर्फ नाइन वन ज़ा नाइन में ही पॉसिबल है कि हमें टू डिजिट नंबर नहीं मिलेगा। तो क्या करना है? ज़ीरो नाइन लिखना है उसकी जगह पे। क्या लिखना है? ज़ीरो नाइन। जैसे यहाँ पे नाइन वन ज़ा नाइन की जगह हमें नाइन खाली नहीं लिखना है, ज़ीरो नाइन लिखना है। जैसे सेवन थ्री ज़ा हमको क्या मिला? टू डिजिट नंबर मिला ट्वेंटी वन, तो हमने ट्वेंटी वन लिख दिया। पर नाइन वन ज़ा तो हमें नाइन ही मिलेगा, टू डिजिट नंबर तो मिलेगा नहीं, तो हमें क्या लिखना है? ज़ीरो नाइन। ठीक है, तो यहाँ पे हम ज़ीरो नाइन लिखेंगे। सिर्फ ये एक चीज़ आपको याद रखनी है, नाइन वन ज़ा नाइन जब आता है तो उसके लिए ज़ीरो नाइन लिखना है, सिर्फ नाइन नहीं लिखना है।
फिर नाइन है हमारा वंस की टेंस सॉरी टेंस की प्लेस में नाइन है दोनों नंबर पे। नाइन के बाद क्या आता है? टेन तो नाइन टेन ज़ा नाइन्टी। तो हमारा आंसर क्या आया? Nine zero zero nine. This is our answer. Next D वाला, नेक्स्ट देखते हैं। तो fifty one into fifty nine, तो वंस की प्लेस का एडिशन क्या, वंस की प्लेस में क्या है? नाइन और one, nine plus one is ten. दूसरा कंडीशन हमारी क्या है? टेंस की प्लेस, टेंस की प्लेस में फाइव है, नीचे में भी फाइव है, तो फाइव बोथ आर सेम, तो ये कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। तो अब हम मल्टीप्लाई करेंगे इस टेक्निक से, तो fifty one into fifty nine, ones की प्लेस का वन और दूसरे नंबर में वंस की प्लेस पे नाइन, नाइन वन ज़ा नाइन। अब नाइन तो लिखेंगे नहीं, टू डिजिट बनानी है हमको, तो क्या हम लिखेंगे? ज़ीरो नाइन। वन टेंस की प्लेस में क्या है? फाइव है दोनों नंबर्स में, तो फाइव, फाइव के बाद नंबर कौन सा आता है? सिक्स, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, तो क्या है हमारा? थ्री ज़ीरो ज़ीरो नाइन। इस तरीके से ये हमको सॉल्व करना है। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, मैं बहुत सारे एग्जाम्पल सॉल्व करूँगी तो आपको समझ में आएगा। Next number seventy two into seventy eight, ones की प्लेस का number eight and two, eight plus two makes ten, first condition हमारी फुलफिल हो गई। टेंस की प्लेस में है सेवन, दोनों नंबर में सेम है सेवन, सेकेंड कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। अब seventy two into seventy eight, ones की प्लेस में टू और दूसरे नंबर में वंस की प्लेस में एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू डिजिट नंबर है तो लिख दिया सिक्सटीन। अभी वंस टेंस की प्लेस में क्या है? सेवन, सेवन इंटू सेवन के बाद का नंबर एट, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, आंसर क्या है हमारा? Five six one six. Next example eighty four into eighty six, ones की प्लेस के डिजिट का एडिशन चेक करना है, six plus four makes ten, first condition हमारी फुलफिल हो जाती है। सेकेंड कंडीशन, टेंस की प्लेस का नंबर चेक करो, दोनों में एट है, सेकेंड कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। Now eighty four into eighty six, ones की प्लेस का फोर और वंस की प्लेस का सिक्स, उनका मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, टू डिजिट नंबर आया इसलिए वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। टेंस की प्लेस में है एट, एट के बाद कौन सा आता है नंबर? नाइन, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, आंसर क्या आएगा हमारा? Seven two two four.
Next sum twenty three into twenty seven. Ones की प्लेस के डिजिट चेक करते हैं। Seven plus three is ten, first condition fulfilled. Tens की प्लेस देखते हैं, दोनों नंबर्स में टू है, second condition fulfilled. Twenty three into twenty seven, ones की प्लेस का थ्री, वंस की प्लेस का सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, टू डिजिट नंबर आया ट्वेंटी वन। टू है टेंस की प्लेस में, दोनों नंबर में टू, टू के बाद क्या आता है थ्री, टू थ्री ज़ा सिक्स, आंसर is six twenty one. अब लास्ट ये सम है, देख लीजिए, eighty nine into eighty one, ones की प्लेस के numbers nine plus one, nine plus one makes ten, first condition fulfilled. Tens की प्लेस में दोनों में एट है, second condition fulfilled. Eighty nine into eighty one, nine of ones place, one of ones place, दूसरा नंबर का नाइन वन ज़ा nine, nine is not a two digit, two digit बनाना है तो क्या करेंगे ज़ीरो नाइन, वन टेंस की प्लेस में है एट, एट के बाद क्या आता है नाइन, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, आंसर क्या है हमारा seven two zero nine. I hope इस तरीके से ये मेथड आपको क्लियरली समझ में आ गई है कैसे करना है। तो अगर ये कंडीशन दोनों फुलफिल हो जाती है जो मैंने आपको समझाया, वंस की प्लेस का एडिशन टेन हो और टेंस की प्लेस के नंबर सेम हो, तो हम ये मेथड यूज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा, यूज़फुल लगा है, समझ में आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.